सबसे पहले तो मुझे ये देख के बहुत ज़्यादा दुख हुआ कि इस बार क्लास ट्वेल्थ CBSE के अंदर Compartment एग्जाम में बहुत सारे बच्चे फेल हो गए। लिटरली बच्चों को रोते हुए देखा है, एक वो दुख होता है ना जो अंदर इमोशंस निकलते वो देखा है। जहाँ हर बार Compartment एग्जाम में मोस्टली बच्चे पास होते थे, इस बार मोस्टली बच्चे फेल हुए हैं। 50% बच्चे भी Compartment एग्जाम में पास नहीं हुए। मैं आपको दिखाऊंगा पूरा डेटा, बट यार CBSE ने कहीं ना कहीं ये बहुत गलत किया है। और सीरियसली लिटरली मेरे को गुस्सा तो बहुत आ रहा था सुबह से, बट कुछ कर नहीं सकते, रोज़ कर सकते डेफिनेटली करते हैं। अब बस एक काम कर सकते हैं कि बॉस अपनी हिम्मत नहीं हारना है। अब जो हो चुका तो हो गया मेरे भाई, लेकिन आगे आपकी जो भी प्रॉब्लम है वो सारी मैं सॉल्व करने वाला हूँ। किस तरीके से पढ़ाई करना उसमें भी आपको सपोर्ट करूँगा एंड कुछ आपको टिप्स भी दूंगा, ठीक है। तो मेरे भाई जो दर्द है ना अंदर में, कहूँगा भाई रोना आ रहा होगा आपको इस समय, रो लो भाई साहब, रो लो। तो बहुत ज़्यादा दुख की बात है यार। रिजल्ट दिखाता हूँ आपको एग्जैक्टली क्या आया Compartment exam 2023 का। 47.50% कैंडिडेट्स ही केवल पास हो पाए Compartment exam 2023 में। Compartment exam 2023 में ओनली 47.50% स्टूडेंट ही पास हो पाए हैं, मतलब 50% बच्चे भी पास नहीं हुए हैं। इससे ज़्यादा दुख की बात क्या हो सकती है। तो if you are thinking कि आपके साथ बहुत गलत हुआ, मतलब सोच के थोड़ा बुरा लग रहा है, लाइक एक साइड पास बच्चों को खड़ा किया जाए, एक साइड ऐसे बच्चे जो पास नहीं हो पाए। लिटरली गाइस बहुत दुख की बात है। दूसरी चीज़ क्या है, 59% कैंडिडेट्स के मार्क्स इंप्रूव हो गए। इंप्रूवमेंट एग्जाम जिन्होंने मतलब वही रीचेकिंग वगैरह के लिए अप्लाई किया था या फिर इंप्रूवमेंट एग्जाम के लिए अप्लाई किया था, 59% बच्चों के मार्क्स इंप्रूव हो गए। लेकिन ये जो 47.50% ही बच्चे केवल पास हुए, ये देख के बहुत लिटरली गाइस बहुत पहले नहीं होता था, इसी बार हुआ है। और यहाँ पर एक डेटा है, 45.70% बॉयज़ पास हुए हैं Compartment एग्जाम में क्लास ट्वेल्थ के अंदर, और 50.80% गर्ल्स पास हुए हैं। यहाँ पे भी रेशो देखो भाई, गर्ल्स ज़्यादा पास हुई हुई हैं, बॉयज़ कम पास हुए हैं। यार जो भी चीज़ हो, लेकिन अगर ऐसा सुनने को मिलता ना कि 90% स्टूडेंट पास हो गए कंपार्टमेंट में, भाई लिटरली हंस के वीडियो बनाता, मज़ा आ जाता। लेकिन यार कुछ बच्चे रो रहे हैं, कुछ बच्चे हंस रहे हैं, पास हो गए भाई यार, मतलब सारे पास हुए तो बड़ा अच्छा होता, समझता हूँ आपका दर्द, ठीक है। अब देखो आपके जितने भी प्रॉब्लम्स है ना, सारे के सारे के मैं सोल्यूशन देने वाला हूँ। अगर पहली बार harshit ki padhai पे आ रहे हो तो सब्सक्राइब कर लेना, साथ ही बेल आइकन प्रेस कर लेना, क्योंकि यार हर बार जैसा होता है ना उस हिसाब से मैंने बहुत मोटिवेट किया था कंपार्टमेंट वाले बच्चों को। अब मैं कहूँगा बस इतना, भगवान के पास जाओ, मंदिर पे हाथ जोड़ो, बोलो प्रभु गलती होगी, अब मैं इतनी मेहनत करूँगा, इतनी मेहनत करूँगा कि छोड़ूंगा नहीं, समझे। ये मैं सोचता कि कैरियर तुम्हारा बर्बाद हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, बहुत कुछ नहीं होगा। ये सामने बैठा वीडियो बना रहा है ना, कुछ नहीं भाई, ठीक है। पैसे तुम खूब सारे कमा सकते हो, टेंशन मत लो, बनाऊंगा कभी वीडियोस पे भी। सबसे पहले आपके जो डाउट्स हैं उनको सॉल्व करता है। पहला, अब कब एग्जाम देना होगा भैया? कुछ बच्चे बोल रहे हैं भैया अब कब एग्जाम होगा, सितंबर में होगा, अगस्त में होगा, कब? देखो अगस्त वगैरह में होने वाला, वो NIOS board है अलग, कभी अलग से वीडियो बनाऊंगा। अभी देखो आपको एग्जाम कब देना है, एग्जाम होगा बॉस अब आपका नेक्स्ट ईयर।
नेक्स्ट ईयर कब? नेक्स्ट ईयर जब बोर्ड एग्जाम होने वाला है, नेक्स्ट ईयर जो बोर्ड एग्जाम होगा ना, उनके साथ बोर्ड एग्जाम 2023-24 ये होगा ना जब, उन्हीं के साथ आपको एग्जाम देना पड़ेगा, मतलब जूनियर वाले बच्चों के साथ एज एन प्राइवेट कैंडिडेट, ठीक है, ठीक है, उनके साथ आपको as an private candidate exam देना पड़ेगा। बोर्ड एग्जाम 2023 होगा और ये होगा फरवरी मार्च में, तो लगभग मार्च में या फरवरी में बोल सकते हो आपको एग्ज़ाम देना है, ठीक है। तो पहला डाउट क्लियर, नेक्स्ट ईयर जो बोर्ड एग्जाम होगा उनके साथ आपको एग्जाम देना है एज एन प्राइवेट कैंडिडेट। उसके बाद नेक्स्ट डाउट, कितने सब्जेक्ट के एग्जाम देने पड़ेंगे? बहुत सारे बच्चे ये चीज़ पूछ रहे हैं। बॉस जिस सब्जेक्ट में आपकी आरटी लगी है, यहाँ पर कहें तो कंपार्टमेंट आई है जिन सब्जेक्ट के चक्कर में, उनका एग्जाम आपको देना देना है, या फिर अभी जिसका कंपार्टमेंट का एग्जाम दिया था उसमें तुम फेल हो उसका देना ही देना है, ठीक है। ना बहुत सारे बच्चे दो सब्जेक्ट में फेल थे, जब रिजल्ट आया था ना दो सब्जेक्ट में उनकी कंपार्टमेंट लगी थी, दो सब्जेक्ट में वो पास नहीं हो पाए थे। तो देखो इस बार तो केवल सेवेंटी ऑफ जुलाई को था आपका कंपार्टमेंट एग्जाम का रिजल्ट, ठीक है, तो इस बार तो सिर्फ एक सब्जेक्ट का देने का ऑप्शन मिला था आपको। लेकिन जब नेक्स्ट ईयर आपके आ, मतलब अब आपको देना है कंपार्टमेंट एग्जाम बोर्ड एग्जाम वाले बच्चों के साथ, तो उस टाइम आप दो सब्जेक्ट के भी दे सकते हो जिस जिसमें भी आपकी कंपार्टमेंट है, ठीक है। और अगर एक दोगे तब भी पास हो जाओगे, बाकी आपकी मर्जी है। लेकिन इस बार जो कंपार्टमेंट एग्जाम हुआ था तो सिर्फ आप एक सब्जेक्ट का एग्जाम दे सकते हैं। क्लियर डाउट? जिस सब्जेक्ट में तुम फेल हुए ना अभी कंपार्टमेंट में, वो सब्जेक्ट देना कंपलसरी होगा, ओके। बाकी दूसरे सब्जेक्ट का भी दे सकते हो। नाउ प्रैक्टिकल भी देना पड़ेगा क्या? नो। अगर तुम प्रैक्टिकल में पास हो, तुम्हारी थ्योरी में आरटी आई है, कंपार्टमेंट आई है, तो भैया प्रैक्टिकल का नहीं देना पड़ेगा आपको दोबारा से एग्जाम, ठीक है। जो अभी प्रैक्टिकल मार्क्स है वही ऐड हो जाएंगे फाइनल। नेक्स्ट, फॉर्म फिल कब होगा भाई? तो फॉर्म फिल होगा ब्रो अप्रॉक्स सितंबर महीने में फॉर्म आते हैं एज एन प्राइवेट फॉर्म, ठीक है। तो तब आपको फॉर्म फिल करना पड़ेगा, आप स्कूल वगैरह से कांटेक्ट करके फॉर्म फिल करा सकते हैं, ठीक है। तो थोड़ा स्कूल में अपडेटेड रहना, टीचर वगैरह से पूछते रहना। नेक्स्ट, एग्जाम में ईजी होगा या हार्ड होगा नेक्स्ट ईयर जो हम देंगे? बहुत सिंपल सी बात बता रहा हूँ, दिस इज़ द रियलिटी. क्योंकि भैया न्यू एजुकेशन पॉलिसी आई ना, इस बार स्ट्रिक्टली वो अप्लाई हो जाएगी और इस बार क्वेश्चन वगैरह बहुत ज़्यादा घुमा फिरा के पूछे जाएंगे। मतलब यार क्या मैं बोल रहा हूँ, बट यार ये रियलिटी है, इसको एक्सेप्ट करना पड़ेगा। पहले तुम ऑलरेडी दुखी हो, मतलब तुम्हारी पूरी साल बर्बाद हुई है, कोई दिक्कत नहीं। देखो मैं तो कहूँगा ऐसा मैं आपको कम मत समझो, लेकिन भाई अब हार्ड आएगा, क्या कर सकते हैं, ठीक है। ये डाउट भी तुम्हारा सॉल्व हो गया। तो भाई अच्छे से तैयारी करो, प्रिपरेशन करो जिसमें भी आपकी कंपार्टमेंट है, और नेक्स्ट ईयर एग्ज़ाम देना है, ठीक है। और भी एन आई ओ एस बोर्ड वगैरह होता है, आप यूट्यूब पर जाकर सर्च कर सकते हो, या चाहोगे comment करोगे तो मैं वीडियो बना दूंगा, ठीक है। बट अब कुछ नहीं हो सकता भाई, होना था वो हो चुका, ठीक है। और इसमें भाई मैं पूरी तरीके से आपकी भी गलती नहीं मानता हूँ। बहुत सारे बच्चे मेरे को ऐसे मिले जो ये बोल रहे हैं कि भैया पिछली बार जो मेरी अभी जब मेरी कंपार्टमेंट लगी थी ना, तब मेरे जितने मार्क्स थे उस सब्जेक्ट में उतने ही फिर से आए, सेम कैसे हो सकते हैं। बात उनकी सही है यार, इसमें फॉल्ट भी हो सकता है CBSE वालों को, बट वो मानेंगे नहीं, कुछ नहीं कर सकते हम। मान लो भाई जब तुमने बोर्ड एग्जाम दिया था तब तुम्हारी फिजिक्स में आए थे पाँच नंबर, जिस चक्कर में तुम्हारी कंपार्टमेंट लगी। अब जो कंपार्टमेंट एग्जाम दिया उसमें भी पाँच नंबर आए। एक स्टूडेंट की कहानी नहीं है, बहुत सारे स्टूडेंट की यही कहानी है। तो कुछ गड़बड़ लग रहा है ना? हाँ बिल्कुल लग रहा है, लेकिन भाई क्या कर सकते हैं। इतना कहूँगा यार, हिम्मत रखो, थोड़ा पूजा पाठ करो, और भाई प्लीज़ सोसाइटी वालों और इन सबसे थोड़ा सा दूर रहो, तुम दूर रहो, क्योंकि अगर इनकी तरफ जाओगे ना तुम तो भाई ये तुमसे मज़े लेंगे। अकेले में शांति में बैठो, पूजा पाठ करो, भगवान पे भरोसा रखो, मोटिवेशनल वीडियो देखो, इतनी मेहनत करो, अब इतनी मेहनत करो, इतनी मेहनत करो कि बॉस ये जो एक साल तुम्हारी बर्बाद हुई ना पढ़ाई में, तुम इतनी मेहनत करो इस एक साल में कि वो बच्चे जो पास हो गए ना उनसे तुम दस साल आगे निकल सको। बड़ी बात नहीं है। एलोन मस्क को जानते हो? एलोन मस्क, मैं आपको एक चीज़ बता देता हूँ यहाँ पे, कम अभी भी अपने आप को मत समझना। एलोन मस्क को जानते हो भैया? टेस्ला के फाउंडर, सभी लोग जानते हो, कितना अमीर इंसान है। एलोन मस्क की गोल सेटिंग जानते हो क्यों इतना अमीर है? इनका एक गोल सेटिंग का एक टेक्निक है, वो ये है, सबसे पहले ये बनाते हैं टेन ईयर्स के गोल्स कि भैया दस साल में हमें क्या क्या अचीव करना है और वो कैसे करेंगे, टेन ईयर गोल। उसके बाद ये क्या करते हैं, ध्यान से देखना, उसके बाद ये लिखते हैं कि भाई इसको मैं पाँच साल में कैसे अचीव कर सकता हूँ, यही दस साल का गोल मैं पाँच साल में कैसे अचीव कर सकता हूँ, ठीक है, कितनी ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। उसके बाद यही पाँच साल का गोल, मतलब ये जो पाँच साल में मैंने पूरी स्ट्रेटजी लिखी, एक साल में मैं कैसे अचीव कर सकता हूँ उस चीज़ को। भाई ये दबा के मेहनत करते हैं, दबा के मेहनत करते हैं। यही चीज़ मैं आपसे बोल रहा हूँ। वो स्टूडेंट जो पास हो गए ना, बहुत अच्छी बात है, पास हो गए। अगर तुमसे कोई मजा ले रहा है ना, तो भाई तुम ये एक साल तो तुम्हारी बर्बाद नहीं, तुम इतनी मेहनत करो दबा के, इतनी मेहनत करो, सबसे आगे निकल जाओ। और ये बिल्कुल मत सोचना कि भाई ये कंपार्टमेंट लग गई या पढ़ाई लिखाई में हम अच्छे नहीं हैं तो हम कुछ कर नहीं सकते। कैरी मिनाटी को जानते हो? अजय नागर बड़ा यूट्यूबर है, है कितना कमा रहा है? बहुत कमा रहा है। मुकेश अंबानी है, मुकेश अंबानी है, नॉट बिकॉज डिग्री, कोई मार्क्स नहीं पूछता मुकेश अंबानी के। अलख पांडे सर आज अलख पांडे सर बन गए, हजारों बच्चों को आई I T JEE clear करवा दिया। उनके पास कॉलेज की डिग्री है नहीं जी। तो बॉस कभी भी बिल्कुल भी अपने आप को कम नहीं समझने का कि कंपार्टमेंट एग्जाम में मैं फेल हो गया, एक साल बर्बाद हो गई, कोई दिक्कत नहीं है, भरोसा रखो, ठीक है, सब अच्छा होगा। और भी आपको कुछ डाउट हो, कुछ पूछ रहा हो, आप नीचे comment कर सकते हैं। एंड अगर वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें, साथ ही harshit ki padhai को सब्सक्राइब करें एंड बेल आइकन प्रेस करें। गाइस मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, till then take care, bye bye. और एक काम जरूर करना भाई, थोड़ा पूजा पाठ करना और थोड़ा सा रिलैक्स रहना। दुनिया वालों को छोड़ दो भाई, दुनिया वाले अब तुमसे मज़े लेंगे, तो दुनिया वालों से थोड़ी दूरियां बना के रखो। ऐसे लोगों के साथ रहो जो तुमसे सपोर्ट करते हैं, मैं सपोर्ट करूँ, सपोर्ट करते जो आपको मोटिवेट करते हैं उनके साथ रहो, जो आपकी फीलिंग्स को समझते हैं। सबसे बड़ी दिक्कत वही, लोग फीलिंग्स को नहीं समझते हैं भाई। जो तुमसे आज मज़े लेंगे ना कि भाई तुम्हारी पूरी साल बर्बाद हुई, सोचो उनकी साल बर्बाद होती तो उन्हें कैसा लगता। अरे मैं वो चीज़ फील कर सकता हूँ, लाइक अगर मेरी बर्बाद होती क्लास ट्वेल्थ में पूरी साल, मैं कंपार्टमेंट में भी फेल होता तो मेरी क्या हालत होती।
I can't imagine, like मैं भी बहुत ज़्यादा रोता, तुम्हारे साथ भी वो चीज़ हो रही है तो मैं तुम्हारे समझता हूँ भाई तुम्हारी फीलिंग्स को, दुनिया वाले नहीं समझते हैं, ठीक है। चलिए गाइस, मिलते हैं आपको अगली वीडियो में, till then take care, bye bye.